दोस्तों नमस्कार। पिछले दिनों ये चर्चा बहुत ही जोर शोर से चल रही थी कि hardikpandya और Ashish Nehra के बीच में कहीं कोई खटपट तो नहीं। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जब hardikpandya ने जो है गुजरात टाइटंस को छोड़ा, तब चर्चा इस तरह की उठी थी कि वहां के जो टॉप प्रबंधन है या जो टीम से जुड़े हुए लोग हैं, सीनियर वरिष्ठ लोग, उनके साथ उनकी कुछ पटरी नहीं बैठ रही। अब कुछ कुछ उस बात के संकेत नजर आने लगे हैं क्योंकि अब Ashish Nehra का जो बयान आया है उसको इसी कंटेक्स्ट में समझा जा रहा है। उन्होंने बहुत ही साफ तौर पर कहा है कि virat kohli और rohit sharma जो है टी ट्वेंटी cricket के लिए बिल्कुल फिट हैं, अगर तो इन्हें जरूर खेलना चाहिए और यहाँ उनकी फॉर्म पर चर्चा नहीं की जानी चाहिए क्योंकि उसकी कोई जरूरत भी नहीं है। दोनों टी ट्वेंटी के मंजे हुए खिलाड़ी हैं, दोनों T twenty world cup में खेलेंगे तो भारत के लिए काफी भारत की मुश्किलें कम होंगी। और उन्होंने ये भी कहा कि hardikpandya की इंजरी से जो सिचुएशन है बहुत ट्रिकी हो जाती है team india के लिए। और उन्होंने कहा कि अगर वो सीधे जो है आईपीएल में उतरते हैं तो ये सिलेक्शन कमेटी के लिए भी बहुत ट्रिकी सिचुएशन हो जाएगी क्योंकि वो उनका सही तरीके से आकलन नहीं कर पाएगी, क्योंकि वो अगर फिट रहेंगे तो वो खेलेंगे और अगर वो फिट नहीं रहते और उनको बीच मैदान में छोड़ना पड़ जाए या T twenty world cup के बीच में से हटना पड़ जाएगा तो बहुत ही दिक्कत हो जाएगी। अगर वो कप्तान होंगे तो ये दिक्कतें और भी ज्यादा बढ़ जाएंगी। और उन्होंने कहा कि अगर वो सीधे आईपीएल से खेलते हैं तो आईपीएल में खेलते हैं तो उससे चयन समिति का काम बढ़ेगा। और हार्दिक इंजर्ड है अभी फिलहाल, तो अभी समय है हमारे पास इस बारे में विचार मंथन करने का, विचारने का, और सिलेक्शन के लिए भी जो ट्रिकी सिचुएशन है उससे बचने का भी समय है। और सिलेक्टर्स भी उन पर नजर बनाए हुए हैं कि वो कब फिट होंगे और उसके बाद जो है स्थिति का पूरी तरह से आकलन किया जाएगा। उन्होंने कहा समय रहते यदि इन सब इस समस्या को सुलझा लिया जाए तो उतना ही अच्छा रहेगा। तो बेहतर यही है कि विराट रोहित दोनों अगर पूरी तरह से फिट हैं तो उन्हें जरूर इस मसले पर सोचना चाहिए और T twenty world cup में खेलना चाहिए। हालांकि हम आपको ये भी याद दिला दें कि पिछले दिनों जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी टीम के घोषणा को लेकर, तब भी ये कहा गया था कि दोनों खिलाड़ी भारत की स्कीम ऑफ थिंग्स में हैं। हालांकि साउथ अफ्रीका के दौरे के लिए virat kohli और rohit sharma दोनों ही उपलब्ध नहीं है, दोनों छुट्टियां मना रहे हैं और दोनों को रेस्ट चाहिए। लेकिन अब Ashish ने, Nehra ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा है कि ट्रिकी सिचुएशन से बचना चाहिए और ये दोनों खिलाड़ियों के तजुर्बे का लाभ उठाना चाहिए भारत को वर्ल्ड कप में। वैसे बात तो ठीक कही है उन्होंने, क्योंकि अगर कप्तान ही इंजर्ड हो जाएगा टूर्नामेंट के दौरान तो दिक्कतें और ज्यादा बढ़ जाएंगी। बेशक हम ये कितना भी कहते रहें कि hardikpandya की मौजूदगी से एक बल्लेबाज और एक गेंदबाज दो खिलाड़ियों का काम होता है, दो खिलाड़ी का पर्पस सॉल्व होता है, लेकिन अगर वो खिलाड़ी ही अनफिट हो जाए तो टीम की परेशानियां बढ़ जाती हैं और अगर वो कप्तान हो तो समस्या और भी ज्यादा बढ़ सकती है। अपनी राय दें इस बारे में कमेंट सेक्शन में जाकर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।